Good evening everyone. आज अपन राजस्थान gk के मोस्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे जो आपके agriculture supervisor में राजस्थान gk के 25 क्वेश्चन आते हैं। तो यहाँ पे अपन जोहर से रिलेटेड क्वेश्चन पढ़ेंगे, जोहर से लगभग पाँच क्वेश्चन पढ़ेंगे जो बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आने की संभावना रहती है। जैसे कि क्वेश्चन आ जाते हैं कि सर्वाधिक जोहर कौन से दुर्ग में होते हैं और जोहर मेला कहाँ लगता है, अग्नि जोहर कहाँ पे होता है, जल जोहर कहाँ पे होता है। तो ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आ जाते हैं। तो यहाँ पे अपना फर्स्ट क्वेश्चन है, चित्तौड़ के तीसरे साके में जोहर का नेतृत्व किसने किया? तो ऑप्शन है रंग देवी ने, फूल कंवर ने, कर्मावती ने व पद्मनी ने। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि जोहर के तीसरे साके में, तीसरा साका था फूल कंवर का था, ये फूल कंवर का तीसरा साका पंद्रह सौ सड़सठ में हुआ था। ये सात हजार महिलाओं के साथ अग्नि जोहर किए थे। तीसरा साका सात हजार महिलाओं के साथ अग्नि जोहर किए थे पंद्रह सौ सड़सठ में। तो राइट आंसर होगा टू। अब क्वेश्चन आ सकता है कि फर्स्ट अग्नि जोहर किसने किया था? तो फर्स्ट अग्नि जोहर किया था पद्मनी ने किया था तेरह हजार महिलाओं के साथ। और सेकंड जोहर किया था कर्मावती ने किया था तेरह हजार महिलाओं के साथ पंद्रह सौ चौंतीस में। कर्मावती ने सेकंड अग्नि जोहर किया था पंद्रह सौ चौंतीस में और कितनी महिलाओं के साथ किया था? तेरह हजार महिलाओं के साथ। अब एग्जाम में क्वेश्चन कैसे भी आ जाए जोहर से रिलेटेड तो आप उसमें कंफ्यूज नहीं होना। तीसरा साके में जो जोहर का नेतृत्व हुआ था वो किसके द्वारा हुआ था? फूल कंवर के द्वारा हुआ था। और ये कब हुआ था? पंद्रह सौ सड़सठ में हुआ था। और कितनी महिलाओं के साथ हुआ था? सात हजार महिलाओं के साथ ये अग्नि जोहर हुआ था। रंग देवी के द्वारा जल जोहर हुआ था। इन फूल कंवर, पद्मनी और कर्मावती के द्वारा तो अग्नि जोहर हुआ था जो चित्तौड़गढ़ दुर्ग में हुआ था, और रंग देवी के द्वारा जल जोहर हुआ था रणथंभौर में तेरह सौ एक में। ये बात भी आप ध्यान रखिएगा। आप नोटबुक लेके नहीं बैठे तो नोटबुक लेके बैठिएगा ताकि साथ के साथ आप, आप इन चीज़ों को लिख सको तो आपको अच्छे से याद हो जाएगा। यहाँ पे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान का कौन सा दुर्ग विश्व धरोहर सूची में शामिल नहीं है? ऑप्शन है चित्तौड़गढ़ दुर्ग, कुंभलगढ़ दुर्ग या रणथंभौर या तारागढ़। तो राइट आंसर होगा तारागढ़ धरोहर सूची में शामिल नहीं है। यहाँ पे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान में प्रति वर्ष मतलब हर साल बारह सितंबर को वृक्ष महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? ऑप्शन है कैला देवी में या फिर खेजड़ली में या मंडोर में या कोलायत में। जो वृक्ष महोत्सव मनाया जाता है बारह सितंबर को हर साल वो खेजड़ली में मनाया जाता है जो जोधपुर में स्थित है।
यहाँ पे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान की कुल स्थलीय सीमा कितनी है, मतलब टोटल स्थलीय सीमा कितनी है। ऑप्शन है पाँच हज़ार छः सौ बीस किलोमीटर, पाँच हज़ार नौ सौ बीस किलोमीटर, छः हज़ार सौ किलोमीटर या पाँच हज़ार नौ सौ चालीस किलोमीटर। तो इसमें राजस्थान की जो टोटल स्थलीय सीमा है वो है पाँच हज़ार नौ सौ बीस। राइट आंसर होगा टू। इसके बात करें अपन तो ये स्थलीय सीमा है ये दो भागों में बटी हुई है। अब दो भाग कौन कौन से हैं? पाँच हज़ार नौ सौ बीस से ये दो भागों में बटी हुई है, अंतर्राष्ट्रीय और अंतर्राज्यीय में। अंतर्राष्ट्रीय की सीमा है एक हज़ार सत्तर और अंतर्राज्य की है चार हज़ार आठ सौ पचास। ये बात भी आप ध्यान रखिएगा। राजस्थान की कुल स्थलीय सीमा है पाँच हज़ार नौ सौ बीस और ये भी दो भागों में बटी हुई है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा, जिसे अंतर्राष्ट्रीय सीमा को रेड क्लिफ रेखा भी कहते हैं, और एक है अंतर्राज्यीय जिसकी टोटल है चार हज़ार आठ सौ बीस सीमा। यहाँ पे अपना क्वेश्चन है कि राजस्थान में कौन सा वृक्ष है जिसे धर्म ग्रंथों में समी और स्थानीय भाषा में झाठी कहा जाता है। क्या है अपना क्वेश्चन कि राजस्थान में कौन सा वृक्ष है जिसे धर्म ग्रंथों में समी तथा स्थानीय भाषा में झाटी कहा जाता है। यहाँ पे अपने ऑप्शन है केर, बबूल, खेजड़ी व जरवेरी। तो इसमें जो अपना राइट आंसर होगा वो खेजड़ी है, जिसे धर्म ग्रंथों में समी भी कहा जाता है और स्थानीय भाषाओं में इसे जाटी कहा जाता है। अब एग्जाम में क्वेश्चन कभी-कभी ऐसे पूछ लेते हैं कि खेजड़ी का साइंटिफिक नाम क्या है, तो खेजड़ी का साइंटिफिक नेम है प्रोसोपिस सिनेरिया और इस खेजड़ी को, प्रोसोपिस सिनेरिया को राजस्थान का राज्य वृक्ष भी कहते हैं। ये agriculture supervisor 2008 में पूछा था कि राजस्थान राज्य का राजस्थान का राज्य वृक्ष कौन सा है, तो वो है खेजड़ी, जिसका साइंटिफिक नेम है प्रोसोपिस सिनेरिया। इसे रेगिस्तान का कल्प वृक्ष भी कहते हैं। खेजड़ी को रेगिस्तान का कल्प वृक्ष भी कहते हैं और राजस्थान में, राजस्थान के धर्म ग्रंथों में इसे समी और स्थानीय भाषा में इसे जाटी के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राजस्थान में झूमिंग कृषि को क्या कहते हैं। राजस्थान में जो झूमिंग खेती होती है उसे क्या कहते हैं। ऑप्शन है धजिया, जी माता, वालरा व मिल्फा। तो जो झूमिंग खेती होती है उसे राजस्थान में वालरा कहते हैं। राइट आंसर होगा थ्री। यहाँ पे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश से सर्वाधिक सीमा किसकी लगती है। अब मध्य प्रदेश से जो दस जिलों की सीमा लगती है तो इसमें जो दस जिलों में जो सर्वाधिक सीमा लगती है वो झालावाड़ की लगती है। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक सीमा लगती है झालावाड़ की लगती है। और टोटल जिला पूछे कि एमपी में कितने जिलों की सीमा लगती है तो दस जिलों की सीमा लगती है और सबसे ज़्यादा लगती है झालावाड़ की और सबसे कम लगती है भीलवाड़ा की। सबसे ज़्यादा किसकी लगती है? झालावाड़ की और सबसे कम लगती है भीलवाड़ा की।
यहाँ पे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आहड़ नदी का नाम उदय सागर के बाद क्या हो जाता है? ऑप्शन है बेड़च, माही, सोम या जाखम। तो आहड़ नदी का नाम उदय सागर के बाद बेड़च हो जाता है। राइट आंसर होगा ए। अब इसमें जो ये उदयपुर की गोगुंदा की पहाड़ियों से निकलने वाली नदी उदय सागर झील तक, तो इसका नाम होता है आड़ नदी। आड़ नदी के नाम से जानी जाती है। उदय सागर झील के बाद इसे बेड़च नदी कहा जाता है। यह आहड़ और आयड़ नदी के किनारे उदयपुर की आड़ सभ्यता से विकसित हुई है। उदयपुर की आड़ सभ्यता से विकसित हुई है आहड़ नदी। यहाँ पे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आवल बावल की संधि किसके मध्य हुई थी? आवल बावल की संधि किसके मध्य हुई थी? यहाँ पे अपना ऑप्शन है मोहम्मद खिलजी व कुंभा के मध्य, राव जोधा व राणा कुंभा के मध्य, या राव जोधा व कुंवर चूड़ा के मध्य, राणा कुंभा व राणा मोकल के मध्य। तो जो आवल बावल की संधि हुई थी वो राव जोधा और राणा कुंभा के मध्य हुई थी। इसका राइट आंसर होगा सेकंड। मतलब एग्जाम में ऐसे भी पूछ सकते हैं कि जो आवल बावल की संधि हुई थी वो कब हुई थी? तो यह आवल बावल की संधि हुई थी चौदह सौ तिरपन में। कब हुई थी? चौदह सौ तिरपन में आवल बावल की संधि हुई थी। और ये रा, राणा कुंभा और राव जोधा के मध्य हुई थी आवल बावल की संधि चौदह सौ तिरपन में। और इसे मेवाड़ और मारवाड़ के मध्य भी संधि बोलते हैं। जो राणा कुंभा है ये मेवाड़ के थे और राव जोधा है ये मारवाड़ के थे। और मेवाड़ और मारवाड़ के बीच में होने वाली कौन सी संधि है? आवल बावल की संधि है। और ये आवल बावल की संधि किसने करवाई थी, किसके द्वारा हुई थी? अंसाबाई के द्वारा आवल बावल की संधि हुई थी राव जोधा और राणा कुंभा के मध्य। इसका मुख्य बिंदु की बात करें, मेन पॉइंट की बात करें तो ये सोजत पाली में स्थित है। कभी कभी एग्जाम में क्वेश्चन आ जाता है कि आवल बावल की जो संधि की जानकारी प्राप्त हुई थी वो किससे हुई थी? तो आवल बावल की संधि की जानकारी गोसुंडी शिलालेख से प्राप्त हुई थी। ये गोसुंडी शिलालेख श्रृंगार कुंवरी द्वारा बनाया गया था। यहाँ पे अपना नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राणा कुंभा का समय रहा, मतलब राणा कुंभा का शासनकाल कब तक रहा? ऑप्शन है चौदह सौ बयासी से चौदह सौ अट्ठानवे, सेकंड ऑप्शन है चौदह सौ तेरह से चौदह सौ छप्पन तक, या चौदह सौ तैंतीस से चौदह सौ अड़सठ। नेक्स्ट ऑप्शन है चौदह सौ तैंतीस से चौदह सौ अड़सठ। जो राणा कुंभा का शासनकाल रहा था ये रहा था पंद्रह सौ तैंतीस से पंद्रह सौ अड़सठ तक राणा कुंभा का शासनकाल रहा था। तो इसका राइट आंसर होगा फोर।